Hello friends, welcome to my study fit of physical education channel. दोस्तों, यह न्यू प्रैक्टिस नंबर पंद्रह है और मैं आपको M P work two, U P T G T P G T, U P L T grade, M B P S C T R E four and सभी स्टेट के Physical Education कंपटीशन एग्जाम का प्रिपरेशन के लिए डेली बेसिस पर प्रैक्टिस करा रही हूँ। तो दोस्तों बने रहिए मेरे साथ डेली बेसिस पे और कुछ ना कुछ नई नई जानकारी अर्जित करते रहिए और आने वाले जो भी कंपटीशन होंगे उसमें अप, अप, अपना एक सीट जरूर हासिल करिए। तो दोस्तों चलते हैं क्वेश्चंस की तरफ। जो जिस भी क्वेश्चंस में डाउट होगा दोस्तों कमेंट में खुल करके बोलिएगा। यहाँ पे खुल के बोलेंगे तभी किसी गलत क्वेश्चंस का आंसर अच्छे से निकल पाएगा जिसमें डाउट रहेगा। तो दोस्तों चलते हैं, हम सब मिल करके सॉल्व करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर वन है, सिटअप का उद्देश्य है, द पर्पज ऑफ सिटअप। दोस्तों सिटअप क्या होता है? बीच में फोर्स लगता है। जब हम सिटअप करते हैं तो पेट पे डायरेक्ट फोर्स पड़ता है, तो बीच में फोर्स पड़ता है और एक तरफ एक्सिस होता है और एक तरफ रेसिस्टेंस होता है। ये आपका होता है थर्ड प्रकार का लीवर। कौन सा प्रकार का लीवर होता है? थर्ड प्रकार का लीवर। तो ये सिटअप होता है, एक थर्ड प्रकार का लीवर होता है, एक होता है वी सिटअप। याद रखिएगा जो वी सिटअप होता है वो प्रथम प्रकार का लीवर होता है, याद रखिएगा। सिटअप बोलेगा तो तृतीय प्रकार का लीवर, वी सिटअप तो प्रथम प्रकार का लीवर, ठीक है। तो दोस्तों सिटअप्स क्या करता है, सीधे पेट पे हमारा फोर्स पड़ता है, तो इसलिए उधर यानी कि पेट की मांसपेशी को शक्ति उत्पन्न करता है, शक्ति सहनशीलता बढ़ाता है। क्वेश्चन नंबर टू है, स्वास्थ्यता का अर्थ है, यानी हेल्थ मीन्स, हेल्थ यानी कि जो फिटनेस होता है उसका अर्थ क्या होता है। जैसे कि आप जानते हैं daily routine work without any fatigue, यानी कि डेली के वर्क को बिना थकावट के संपन्न करना और विपत्ति के समय, आपत्ति के समय एक्स्ट्रा एनर्जी ही बचा रहना, उसी को हम फिटनेस कहते हैं। तो यहाँ पे आंतरिक शक्ति की क्षमता, हमारा कार्डियक, हमारा ब्लड सर्कुलेशन एंड फेफड़े की क्षमता, श्वसन क्षमता, हृदय क्षमता, ये सभी अच्छे रहेंगे तो हमारा जो आंतरिक जो हमारे अंदर स्ट्रेंथ है, एंडोरेंस है, अच्छे से बना रहेगा। यहाँ पे आंतरिक शक्ति की क्षमता के अर्थ से लिया जाता है। अमीर होना, स्वस्थ रहना, सुडौल शरीर, इससे कोई अर्थ नहीं है। आपके फिटनेस का मतलब होता, होता है कि आपकी जो ability to have inner strength, आपकी आंतरिक जो स्ट्रेंथ है किस लेवल पे है। क्वेश्चन नंबर थ्री है, शारीरिक प्रशिक्षण के बाद कूल डाउन जरूरी होता है। तो cool down is necessary after physical training because, दोस्तों जैसा कि जानते हैं किसी भी एक्टिविटी या खेलकूद करने से पहले हम गर्माते हैं शरीर को, यानी वार्मिंग अप करते हैं, जिससे हमारा जो है मांसपेशी की जो फ्लेक्सिबिलिटी होती है बढ़ जाती है, खिंचाव आ जाती है और हमारे इस ऑक्सीजन की ग्रहण करने की क्षमता बढ़ जाती है और जिससे हमें चोट नहीं लगता है, अब हम बचे रहते हैं और जब हम कोई एक्टिविटी कर लेते हैं, प्रशिक्षण कर लेते हैं तो बहुत थक जाते हैं और उसके बाद हम डायरेक्ट कुछ करने लगते हैं, कुछ नहीं करते हैं, तो हमारे जो वाहिनियाँ, रक्त वाहिनियाँ होता है हृदय में, फेफड़ों में जो रक्त हो जाता है वो जम जाता है। तो कूल डाउन इसलिए किया जाता है कि जो हमारा श्वसन दर है बहुत हांफने लगते हैं उस कंडीशन में, 180 तक हमारा हार्ट रेट पहुंच जाता है। तो श्वसन दर को हम सामान्य बनाने के लिए कूल डाउन करते हैं, हल्का हल्का टहलते हैं और हल्का हल्का सांस लेते हैं। तो इसमें श्वास दर को सामान्य किया जाता है। और जो हमारा थकावट किसके कारण होता है, शरीर में जब लैक्टिक एसिड जम जाता है थकावट होता है, ठीक है, ऑक्सीजन की पूर्ति नहीं हो पाती है तो लैक्टिक एसिड जमने लगता है, तो श्वास दर को सामान्य करता है और लैक्टिक अम्ल के स्तर को घटाता है। तो यहाँ पे बी और सी दोनों राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। श्वास दर को सामान्य करता है, लैक्टिक अम्ल का स्तर जो है कम करता है, ठीक है। Normalise the breathing rate and lactic acid level decrease. And question number four है दोस्तों कि फुटबॉल के खेल में पेनाल्टी किक लेने का स्थान गोल पोस्ट से कितने गज की दूरी पर होता है? In football how many yards in the post in the sport for taking a penalty kick from the goal post. तो गोल पोस्ट से जो पेनाल्टी किक होती है वो कितनी दूरी से लिया जाता है? तो दोस्तों बारह गज यानी कि ग्यारह मीटर, बारह गज यानी कि ग्यारह मीटर। यदि कि गज में पूछेगा गोल रेखा से पेनाल्टी स्पॉट की दूरी फुटबॉल में तो बारह गज और मीटर में पूछेगा तो ग्यारह मीटर, याद रखिएगा। और हॉकी में दोस्तों गोल रेखा से पेनाल्टी स्पॉट की दूरी सात गज होती है, यानी कि छः इंच, सात गज दोस्तों, सॉरी दोस्तों सात गज यानी कि छः मीटर हो जाएगा। एंड जो आपका व्यास होता है छः इंच होता है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर फाइव है कि अच्छे स्वास्थ्य के लिए किस प्रकार का व्यायाम आवश्यक है? Which type of exercise is necessary for good health. दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं हल्का, भारी, मध्यम प्रकार का किसी भी प्रकार का व्यायाम करेंगे, बट एक दिन करने से, छोड़ छोड़ कर करने से कुछ भी लाभ नहीं होगा जब तक उसको कि नियमित न किया जाए। तो नियमित यानी रेगुलर एक्सरसाइज आपका आवश्यक है अच्छे स्वास्थ्य के लिए। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, उन्नीस सौ सत्तावन में Lakshmi Lakshmibai college of physical education Gwalior ने किस प्रकार की नवीन शिक्षण प्रशिक्षण पाठ्यक्रम की शुरुआत की थी? Which new teaching training course was started by Lakshmibai college of physical education Gwalior in 1957। तो दोस्तों आप जानते हैं कि यह तीन वर्षीय शारीरिक शिक्षा स्नातक पाठ्यक्रम बीपीई की शुरुआत किया गया था Lakshmibai college of physical education में। उसके बाद उन्नीस सौ तिरसठ में पीजी कोर्स एमपीएड भी चालू किया गया था। ये दोनों चीज़ें याद रखिएगा, उन्नीस सौ तिरसठ में एमपीएड चालू किया था, उन्नीस सौ सत्तावन में शारीरिक शिक्षा में स्नातक पाठ्यक्रम। क्वेश्चन नंबर सेवन है, निम्न में से किस स्तर पर समग्र खेलों में चैंपियन के लिए मौलाना आज़ाद ट्रॉफी दी जाती है? तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी यानी कि माका ट्रॉफी जिसे शॉर्ट में बोला जाता है, ये उन्नीस सौ छप्पन सत्तावन में शुरू किया गया। भारत का सबसे पुराना राष्ट्रीय खेल पुरस्कार है जो उन्नीस सौ छप्पन सत्तावन में स्थापित हुआ। अब पिछले एक किसको दिया जाता है कि पिछले एक साल के अंदर विश्वविद्यालय टूर्नामेंट में उत्कृष्ट प्रदर्शन करने के लिए विश्वविद्यालय को दिया जाता है, जिसमें पंद्रह लाख धनराशि दिया जाता है विजेता को। ठीक है, तो आप देख सकते हैं ये विश्वविद्यालय इस तरह आपका राइट आंसर हो जाएगा। जैसे कि आप जानते हैं कि अभी तक में गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी जो है अमृतसर पंजाब सबसे ज़्यादा बार माँ का ट्रॉफी जीता हुआ है। इसमें से चौबीस बार 2023 तक में चौबीस बार जीत चुका है। अब 2024 में कौन जीता है याद रख, रखना पड़ेगा। तो अभी तक में सबसे ज़्यादा बार गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी माँ का ट्रॉफी जीता हुआ है। क्वेश्चन नंबर आठ है, गुरु हनुमान को किस खेल के लिए द्रोणाचार्य पुरस्कार दिया गया? तो दोस्तों आप जानते हैं कि गुरु हनुमान को किस खेल के लिए द्रोणाचार्य पुरस्कार दिया गया है, तो इनको कुश्ती प्रशिक्षक, कुश्ती कोच के लिए, ठीक है कि अब जबकि आप जानते हैं द्रोणाचार्य पुरस्कार की शुरुआत उन्नीस सौ पचासी में हुआ है, जो एक कोच यानी उत्कृष्ट कोच को यानी कि प्रशिक्षक को दिया जाता है। क्वेश्चन नंबर नौ है, निम्न में से किसके द्वारा स्कूल स्वास्थ्य रिकॉर्डों का प्रयोग किया जाता है? School health record are used by whom of the following. तो दोस्तों यह रिकॉर्ड रखा जाता है शारीरिक शिक्षा टीचर यानी कि Physical Education टीचर के द्वारा। क्वेश्चन नंबर दस है, निम्न में से कौन सा रोग संक्रामक रोग के अंतर्गत नहीं आता? Which of the following disease is not an infectious disease. तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कुष्ठ रोग यानी कि लेप्रोसी, कुष्ठ रोग यानी लेप्रोसी जिसे हम हेंसेस डिजीज भी बोला जाता है, इसको कोढ़ भी बोला जाता है, जो माइक्रोबैक्टीरियम लेप्री बैक्टीरिया से फैलता है, जिसमें आपको त्वचा, तंत्रिका, म्यूकस मेम्ब्रेन प्रभावित होता है और इसमें गांठें बन जाती हैं, हाथ पैर की उंगलियों की ऊतकों नष्ट होना इसका लक्षण है। तो ये आपका संक्रामक रोग है कुष्ठ रोग। दूसरा है सी है क्षय रोग यानी कि ट्यूबरकुलोसिस, टीबी जिसे बोला जाता है।
जो माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस बैक्टीरिया से फैलता है और यह फेफड़े श्वसन तंत्र को प्रभावित करता है। ज्वर, खांसी, थूक में रक्त आदि इसके लक्षण होते हैं। डी है कुकुर खांसी यानी ऊपिंग कॉक। कुकुर खांसी यानी कि ऊपिंग कॉक, जिसे पर्टुसिस भी बोला जाता है। यह बर्डेटेला पर्टुसिस या होमोफिलिस पर्टुसिस बैक्टीरिया से फैलता है और इसमें श्वसन तंत्र प्रभावित होता है, खांसी के साथ बलगम इसका लक्षण है। तो यानी कि कुष्ठ रोग यानी लेप्रोसी, क्षय रोग यानी टीबी ट्यूबरकुलोसिस एंड कुकुर खांसी यानी ऊपिंग कॉक, ये तीनों के तीनों संक्रामक रोग हैं। बट आपका मधुमेह यानी कि डायबिटीज़ जो है ये संक्रामक रोग नहीं है। डायबिटीज़ जो है हमारे शरीर में इंसुलिन की कमी से हो जाता है। जैसा कि आप जानते हैं जो इंसुलिन होता है वो पैंक्रियाज यानी अग्नाशय के लैंगरहैंस की दीपिका की बीटा कोशिका से स्रावित होता है और इसलिए इंसुलिन को एंटी डायबिटीज डायबिटिक हार्मोन भी बोला जाता है। इंसुलिन की कमी से रक्त में ग्लूकोज की मात्रा बढ़ जाती है। दोस्तों अगर इंसुलिन की कमी हो जाती है तो रक्त में ग्लूकोज की मात्रा बढ़ जाती है, तो इसे हम कहते हैं हाइपरग्लाइसेमिया। लेकिन जब इंसुलिन की मात्रा शरीर में बढ़ जाती है तो भी प्रॉब्लम होता है। तो इंसुलिन की मात्रा शरीर में बढ़ जाती है तो जो इंसुलिन का काम क्या होता है, ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में कन्वर्ट कन्वर्ट करता है। तो ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में ज़्यादा कन्वर्ट कर देता है, रक्त में जो है ग्लूकोज की मात्रा, शर्करा की मात्रा कम हो जाती है, जिसे हाइपोग्लाइसीमिया कहते हैं। हाइपर मतलब ज़्यादा, हाइपो मतलब कम। इंसुलिन का कार्य क्या होता है, यह रक्त में उपस्थित ग्लूकोज को ग्लाइकोजन बदलता है। याद रखिएगा, ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में कौन बदलता है, इंसुलिन। लेकिन इकट्ठा कहाँ होता है, मांसपेशी और लीवर में। जबकि ग्लाइकोजन को ग्लूकोज में कौन बदलता है, तो ग्लूकेगॉन अल्फा कोशिका से निकलता है। तो इंसुलिन का कार्य होता है रक्त में उपस्थित ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में बदलना। रक्त में जाकर सेल्स में ऊर्जा के स्रोत एटीपी को एडीपी प्लस पीआई को तोड़कर ऊर्जा यानी एनर्जी बनाने में भी इंसुलिन मदद करता है। अगर इंसुलिन की कम मात्रा हो जाती है तो ग्लूकोज की खपत ऊर्जा बनाने में नहीं हो पाता और रक्त में ग्लूकोज भ्रमण करने लगता है। इसी को हम कहते हैं डायबिटीज। और दोस्तों इंसुलिन को प्रभावी कौन बनाता है, तो क्रोमियम जो आपका मिनरल्स होता है, क्रोमियम नामक खनिज लवण तथा विटामिन डी जो है हमारे इंसुलिन को एक्टिव करता है। यदि क्रोमियम या विटामिन डी की कमी हो जाए तो स्वतः ही डायबिटीज जन्म ले लेती है। याद रखिएगा, जिस जिस भोजन में क्रोमियम पाया जाता है, विटामिन डी पाया जाता है, उसको जरूर लेना चाहिए। इंसुलिन का सेवन भोजन में से या मुंह के द्वारा लाभ नहीं होता, क्योंकि हमारी पाचन नलियाँ इसका उपयोग खुद कर लेती हैं और वह रक्त तक नहीं पहुंच पाता। इसे सीधा रक्त में पहुंचा पहुंचाना होता है, इसलिए कृत्रिम तरीके से अपनाए जाते हैं, जैसे इंजेक्शन के द्वारा, भाप के द्वारा आदि। जैसे कि जो आप ट्रीटमेंट के समय बो, बोला जा रहा है कि भोजन से या जैसे कि हम गोली खाते हैं उसके द्वारा नहीं होता, इसको हम इंजेक्शन के द्वारा लेते हैं। लेकिन जब आपके डाइट में जो भोजन है, बैलेंस डाइट है, उसमें क्रोमियम जिस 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 भोजन में, फ्रूट्स में या वेजिटेबल में या अन्य अनाज में पाया जाता है, उसको आपको लेना है और विटामिन डी वाले भोजन भी आपको लेना है, तो आपका जो डायबिटीज जो है, इंसुलिन स्तर होता है, वो कंट्रोल रहेगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, क्रिकेटर जिसे आप पॉम टी हीटर के नाम से जाना जाता है, cricketer who is known as Pom T heater. तो पॉम टी हीटर के नाम से किसे जाना जाता है? तो आप सबको पता है क्योंकि आप सभी लोग क्रिकेट के दीवाने हैं। तो दोस्तों पॉम टी हीटर के नाम से जाना जाता है पाली उमरीगर, ठीक है, पाली उमरीगर जो पारसी समुदाय से थे। इनका जन्म सोलापुर महाराष्ट्र में हुआ था। इन्होंने अपना इंटरनेशनल कैरियर 18 वर्ष की उम्र में 1944 में शुरू किया था तथा संन्यास ले लिया 1968 में। क्वेश्चन नंबर बारह है, एक धड़कन में हृदय द्वारा फेंके जाने वाले रक्त की मात्रा को कहते हैं। The amount of blood pumped out of out by the heart in one beat is called. तो वन बीट यानी हृदय की एक धड़कन में जो रक्त जो है फेंकी जाती है उसे हम क्या कहते हैं? स्ट्रोक वॉल्यूम कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों? जब बाएं निलय से एक धड़कन में, एक धड़कने में हृदय को एक बार धड़कने में जीरो पॉइंट एट सेकेंड समय लगता है, याद रखिएगा। तो एक धड़कन में जितना रक्त बाएं निलय से धमनियों की ओर फेंका जाता है उसे हम स्ट्रोक वॉल्यूम कहते हैं, और एक मिनट में जितना फेंका जाता है उसको हम कार्डियक आउटपुट यानी हृदय आयतन कहते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं स्ट्रोक वॉल्यूम एक धड़कन में होता है सत्तर एम एल। कितना होता है? सत्तर एम एल। और एक मिनट में कितना बड़ा हमारा हृदय धड़कता है? बहत्तर। तो सत्तर गुणे बहत्तर का गुणा करेंगे तो पाँच हज़ार चालीस एम एल आ जाएगा, यानी कि पाँच दशमलव जीरो चार लीटर। एक मिनट में आपका पाँच लीटर के लगभग रक्त पंप होता है। तो इसे हम कहें, जब कहा जाता है कि एक मिनट में हृदय कितना रक्त पंप करता है तो पाँच लीटर, पाँच दशमलव जीरो चार लीटर। यह पूछ सकता है कि एक मिनट में कितना कार्डियक आउटपुट होता है तो पाँच दशमलव जीरो चार लीटर, याद रखिएगा। तो एक धड़कन में जितना रक्त हृदय के द्वारा फेंका जाता है उसको स्ट्रोक वॉल्यूम कहते हैं, और एक मिनट में जितना पूछा जाता है फेंका जाता है उसको कार्डियक आउटपुट कहते हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह है, व्यायाम के दौरान जब हृदय गति 160 बीट प्रति मिनट हो और स्ट्रोक वॉल्यूम 100 एम एल प्रति बीट हो तो हृदय संबंधी आउटपुट क्या होगा? तो 160 बीट प्रति मिनट हो रहा है और स्ट्रोक वॉल्यूम क्या है? हार्ट रेट जब है अब 160 बीट प्रति मिनट और स्ट्रोक वॉल्यूम है 100 एम एल। तो 160 में आप जो है सौ का गुणा करेंगे तो आएगा सोलह सौ एम एल, यानी कि सोलह लीटर प्रति मिनट हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर चौदह है दोस्तों कि निलय से आने वाली प्रति यूनिट रक्त की मात्रा को क्या कहते हैं। देखिए वही क्वेश्चन आ गया। The amount of blood per unit coming out of the ventricle is called. तो निलय से आने वाले प्रति यूनिट रक्त की मात्रा को, प्रति यूनिट यानी कि एक मिनट में, उसे हम कार्डियक आउटपुट कहते हैं। क्या कहते हैं? Cardiac output. कार्डियक आउटपुट ज्ञात करने का सूत्र होता है स्ट्रोक वॉल्यूम गुणे हार्ट रेट। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, जे ई पार्क ने स्वास्थ्य शिक्षा के निम्न में से कौन से उद्देश्य नहीं सुझाए हैं? तो सबसे पहले आप जानेंगे वो कौन कौन से उद्देश्य सुझाए हैं। उन्होंने सुझाया है कि कार्य के लिए परामर्श होना चाहिए, व्यक्तियों को अभिप्रेरित करना चाहिए, व्यक्तियों को सूचित करना है। ये स्वास्थ्य शिक्षा के उन्होंने उद्देश्य बताए हैं, बट वांछनीय स्वास्थ्य अभिवृद्धि का विकास उन्होंने नहीं बताया है। क्वेश्चन नंबर सोलह है, 110 मीटर की बाधा दौड़ में बाधाओं की संख्या कितनी होती है? What is the number of hurdle in 110 metre hurdles? दोस्तों जैसा कि जानते हैं, चाहे जो हर्डल्स बाधा दौड़ होती है 110 मीटर पुरुष का होता है, 100 मीटर महिला का होता है और 400 मीटर पुरुष महिला दोनों का होता है। तो इन 110 मीटर, दो सौ मीटर और 400 मीटर सभी बाधा दौड़ों में बाधाओं की संख्या जो है वो 10 होती है। याद रखिएगा, इसमें कंफ्यूज मत होइएगा कि 110 मीटर पूछा है कि 400 मीटर पूछा है कि 100 मीटर पूछा है। और जैसा कि बाधाओं की संख्या 10 होती है और प्रत्येक बाधा की जो चौड़ाई होती है 120 सेंटीमीटर यानी कि 1.20 मीटर होता है, और भार 10 केजी होता है और उसके पैर जो है 70 सेंटीमीटर लंबी होती हैं। क्वेश्चन नंबर 17 है कि निम्न में से कौन सा रोग मक्खियों से नहीं फैलता? दोस्तों यहाँ पे टाइफाइड, कॉलरा यानी हैजा एंड डिसेंट्री, ये तीनों जो है मक्खियों से फैलते हैं, बट आपका ये येलो फीवर मक्खियों से नहीं फैलता। येलो फीवर मक्खियों से नहीं फैलता। येलो फीवर जो है यह भी एक तीव्र संक्रामक रोग है जो आरएनए वायरस के द्वारा फैलता है। यह मादा मच्छर एडिज एजिप्टी द्वारा फैलता है। क्वेश्चन नंबर 18 है, रासायनिक रूप से लिपिड को किस रूप में जाना जाता है? Lipid are chemically known as. दोस्तों रासायनिक रूप से लिपिड को हम वसा के रूप में जानते हैं, प्राकृतिक वसा भी कहा जाता है, जो शरीर को मुख्य ऊर्जा स्टोरिंग कंपाउंड है। एडिपोज टिश्यू के नीचे फैटी एसिड ग्लिसरॉल के रूप में स्टोर रहता है।
क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, शारीरिक शिक्षा का प्रथम राष्ट्रीय संस्थान कौन सा है? Where is the first national institute of physical education located? दोस्तों इसमें दो प्रकार का क्वेश्चन पूछा जाता है कि शारीरिक शिक्षा का प्रथम संस्थान कौन है, तो Y M C A college of physical education उन्नीस सौ बीस में स्थापित हुआ था चेन्नई मद्रास में, एच सी बक ने किया था। वो आपका शारीरिक शिक्षा का प्रथम संस्थान है। लेकिन जब पूछेगा कि शारीरिक शिक्षा का प्रथम राष्ट्रीय संस्थान, क्योंकि वो राष्ट्रीय था नहीं, वो अमेरिका से आए हुए विशेषज्ञ हैरी क्रोबक ने आकर के दो हज़ार उन्नीस सौ बीस में चेन्नई मद्रास में वाई एम सी ए यानी यंग मैन क्रिश्चियन एसोसिएशन की स्थापना किया था। तो भारत में शारीरिक शिक्षा का प्रथम संस्थान माना जाता है आपका Y M C A college of physical education. लेकिन जब राष्ट्रीय संस्थान की बात करेगा तो आपका उन्नीस सौ सत्तावन में ग्वालियर मध्य प्रदेश में Lakshmibai college of physical education की स्थापना हुआ था, जो शारीरिक शिक्षा का भारत में प्रथम राष्ट्रीय संस्थान है। तो आपको क्वेश्चन क्या है उसको ध्यान से पढ़ना है, तभी आंसर देना है, क्योंकि आते हुए क्वेश्चंस गलती हो जाते हैं ओवर कॉन्फिडेंस में। क्वेश्चन नंबर बीस है, अच्छे स्वास्थ्य का मूल कारक क्या है? Which of the following is considered to be the main factor of good health? दोस्तों गुड हेल्थ का मेन फैक्टर जो है यहाँ पे प्रदूषण रहित पर्यावरण, पौष्टिक आहार, अच्छी जीवनचर्या, तनाव रहित जीवन, ये सभी हैं, पर यहाँ पे मुख्य कारक पूछा है तो मुख्य कारक आपका पौष्टिक आहार है। कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, विटामिन, खनिज लवण, जल आप उचित मात्रा में डेली बेसिस पे ले रहे हैं कि नहीं। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, क्रिकेट बल्ले की लंबाई कितनी होती है? What is the length of a cricket bat? दोस्तों क्रिकेट बल्ले की लंबाई जो है अड़तीस इंच यानी छियानवे छियानवे दशमलव पाँच मीटर होता है। और इसमें जो है चौड़ाई जो होता है बैट का फोर पॉइंट टू फाइव से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, फोर पॉइंट टू फाइव इंच से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। और जो भार है वन पॉइंट टू से वन पॉइंट फोर के जी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर बाईस है, स्किन फोल्ड कैलिपर से मापा जाता है। स्किन फोल्ड कैलिपर मेजर्ड। तो दोस्तों स्किन फोल्ड कैलिपर से आप सबको पता है शरीर की वसा यानी कि बॉडी फैट मापा, मापा जाता है। यह जो है वसा रहित शरीर के द्रव्यमान को मापता है, free fat free body mass को मापता है। और वसा जो है एडिपोज टिश्यू के नीचे त्वचा की दोनों परत डर्मिस एपिडर्मिस के नीचे परत के रूप में होता है। जिस भाग की माप माप करनी होती है वहाँ पे उंगलियों की मदद से पकड़ के फिर स्किन फोल्ड कैलिपर के दोनों आर्म को लगाया जाता है और आधा सेंटीमीटर की गहराई तक उसे जकड़ा जाता है। और स्किन फोल्ड कैलिपर द्वारा पकड़ बनाने के लिए कितना मानक दाब कितना होता है, ये क्वेश्चन उत्तराखंड एलडी ग्रेड में पूछा हुआ था कि मानक दाब आपका होता है दस ग्राम प्रति मिलीलीटर वर्ग, ठीक है, दस मिलीग्राम प्रति मिलीलीटर वर्ग होना चाहिए आपका स्किन फोल्ड कैलिपर में जो दाब होता है। और जो स्किन फोल्ड कैलिपर होता है कैलिब्रेटेड होना चाहिए। इसलिए आज के युग में हर्पेंडेन लेंज और लाफायर्ड स्क्रीन फोल्ड कैलिपर को विश्वसनीय माना जाता है। तो वहाँ पे दाब जरूर पूछा जाएगा आपको कि मानक दाब कितना होता है माप करते समय, पकड़ बनाते समय, तो 10 ग्राम प्रति मिलीलीटर वर्ग, मिलीमीटर वर्ग, मिलीमीटर है, लीटर नहीं, लीटर द्रव्य को मापा जाता है, ठीक है, तो याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर तेईस है, हॉकी खेल में अंपायर के ग्रीन कार्ड दिखाने का संकेत है। In hockey match umpire green card is a signal for. तो दोस्तों ग्रीन कार्ड चेतावनी के लिए दिखाया जाता है, जिसमें दो मिनट ग्राउंड से बाहर चेयर पर बैठाया जाता है। हॉकी खेल में तीन कार्ड होते हैं, ग्रीन, येलो और रेड। ग्रीन कार्ड जो है दो मिनट मिनिमम बाहर रखा जाता है, जिसमें एम्पायर के द्वारा चेतावनी दी जाती है। फिर येलो कार्ड जो है पाँच मिनट के लिए बाहर किया जाता है और रेड कार्ड दिखाने पर सस्पेंड फ्रॉम गेम यानी कि गेम से बाहर कर दिया जाता है। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, वह कौन सा प्रथम भारतीय खिलाड़ी है जिसने ऑल इंग्लैंड बैडमिंटन प्रतियोगिता में प्रथम स्थान प्राप्त किया? तो आप सबको पता है, who was the first Indian player who got first place in All England badminton championship, तो वो है प्रकाश पादुकोण। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, वर्तमान समय में मनोविज्ञान को माना जाता है, एट प्रेजेंट फिजियोलॉजी इज. तो दोस्तों प्रेजेंट में जो फिजियोलॉजी है, साइकोलॉजी, सॉरी साइकोलॉजी मनोविज्ञान है, उसको हम व्यवहार का विज्ञान कहते हैं। जैसा कि आप जानते हैं मनोविज्ञान को सबसे पहले, जैसे कि मनो साइकोलॉजी का शाब्दिक अर्थ है, यह यूनानी यानी ग्रीक भाषा के साइके और लोगस शब्दों से मिलकर बना है। साइके का अर्थ होता है आत्मा यानी सोल, और लोगस का अर्थ होता है अध्ययन यानी बातचीत, यानी आत्मा संबंधी बातचीत या अध्ययन, यानी आत्मा का अध्ययन। सबसे पहले मनोविज्ञान को आत्मा का विज्ञान कहा गया, फिर मन का विज्ञान कहा गया, फिर चेतना का विज्ञान कहा गया। वर्तमान में इसे व्यवहार का विज्ञान कहा जाता है। इसको आत्मा का विज्ञान कहा अरस्तु, प्लेटो, डेकार्ट ने सोलहवीं शताब्दी में। इसको मन मस्तिष्क का विज्ञान कहा सत्रहवीं शताब्दी में पेम्पोनोजी ने, और सत, इसको चेतना का विज्ञान उन्नीसवीं शताब्दी में विलियम वुंट, विलियम जेम्स और वाइस जेम्स सटली ने कहा, और व्यवहार का विज्ञान बीसवीं शताब्दी में वाटसन, वुडवर्थ, स्किनर, थॉर्नडाइक, मैकडूगल ने कहा। मनोविज्ञान को निश्चित या शुद्ध मनोविज्ञान कहा वाटसन ने। मनोविज्ञान के पिता हैं विलियम वुंट, यानी प्रयोगात्मक मनोविज्ञान या व्यवहारात्मक मनोविज्ञान के पिता हैं विलियम वुंट। आधुनिक मनोविज्ञान के जनक हैं विलियम जेम्स। खेल मनोविज्ञान के पिता हैं कोलमैन ग्रिफिथ। शिक्षा मनोविज्ञान के पिता हैं थॉर्नडाइक। व्यवहारवाद के जन्मदाता हैं वाटसन। व्यवहारवाद यहाँ मनोविज्ञान में बोला जा रहा है दोस्तों, और व्यवहारवाद यानी प्रयोगवाद का जाना जाता है फिलोसफी में पूछेगा तो आपका जॉन डिवी हैं। और कोलस्निक या कोलेस्थनिक शिक्षा मनोविज्ञान का प्रारंभ किया प्लेटो ने। मनोविज्ञान की प्रथम प्रयोगशाला विलियम वुंट ने अठारह सौ उन्यासी में जर्मनी के लीपजिग शहर में स्थापित किया। तो प्रिंसिपल ऑफ साइकोलॉजी पुस्तक प्रकाशित किया गया अठारह सौ नब्बे में विलियम जेम्स के द्वारा, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है कि निम्न में से कौन कौन से घटक संतुलित व स्वस्थ जीवन के लिए उपयुक्त नहीं है? तो व्यायाम भी है संतुलित और स्वस्थ जीवन के लिए, पानी पीना है, फल और सब्जियां का सेवन है, बट आपका सिर्फ पाँच यूनिट शराब रोज पीना, शराब पीना तो आपके हेल्थ के लिए कभी अच्छा नहीं है। तो आपका ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, शारीरिक शिक्षा में जन संपर्क हेतु आवश्यक है। Public relation in physical education and necessary for. तो शारीरिक शिक्षा में जनसंपर्क के लिए आपके पास फिजिकल फिटनेस अच्छा होना चाहिए, हेल्थ अच्छा होना चाहिए, ऑब्जेक्टिव ऑफ Physical Education का उद्देश्य अच्छा होना चाहिए, उपरोक्त सभी यानी कि ऑल ऑफ द एबव आपका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, संपूर्ण परिस्थिति का संगठन ही सीखना है, यह परिभाषा दी है। Who gave this definition of learning is the organization of the whole situation. तो ये आपका कोहलर का कहना है, इस परिभाषा को दिया है कोहलर। कोहलर दोस्तों सूझ व अंतर्दृष्टि का सिद्धांत इनसाइट थ्योरी दिया है, जो सीखने का एक संज्ञानात्मक प्रक्रिया है। और इसको पर इन्होंने चिंपैंजी पर प्रयोग किया, सुल्तान नामक चिंपैंजी पर। और इनको समझ, इनके, इनका कहना है कि सबसे पहले समस्या होना चाहिए, उसके बाद हम ऑब्जर्वेशन करेंगे, अंतर्दृष्टि उस पर विचार करेंगे, फिर हमारे पास एकाएक सुझाव आएगा तो उस सुझाव का हम स्वीकार करेंगे, तब उस समस्या का फिर समाधान हो जाएगा। उनके सिद्धांत का विशेषता है कि सीखने की प्रक्रिया एक संज्ञानात्मक होती है और उनका कहना है कि सीखने की प्रक्रिया धीरे धीरे न होकर अचानक से होती है और सूझ अचानक आती है। सूझ के लिए समस्या का होना अति आवश्यक है, उनका कहना है। और शारीरिक शिक्षा में जो है, शिक्षा में कोहलर के जो इनसाइट थ्योरी है उसका महत्व है कि सूझ के द्वारा बालक समस्या का हल कर सकता है, कल्पना करना, तुलना करना, तर्क करना सीखता है। इस सिद्धांत से समस्या विधि और विश्लेषण विधि का जन्म हुआ। कोहलर के बाद विद्वानों ने आलोचना के बाद सीखने के मुख्य फैक्टर बताए हैं, जैसे प्रारंभिक प्रयास होना चाहिए, बुद्धि का प्रयोग होना चाहिए, अनुभव, पुनरावृत्ति और सामान्यीकरण। क्वेश्चन नंबर उनतीस है, अच्छे स्वास्थ्य के लिए आवश्यक मूलभूत शर्तों में शामिल है। तो दोस्तों अच्छे स्वास्थ्य, the basic condition necessary for good health include, तो यहाँ पे प्रॉपर डाइट यानी कि उपयुक्त आहार लेना जरूरी है अच्छे स्वास्थ्य के लिए। व्यक्तिगत घरेलू साफ सफाई स्वच्छता यानी कि personal and house hold cleanness होना जरूरी है। व्यायाम और आराम, एक्सरसाइज एंड रेस्ट, ये सभी चीज़ें अच्छे स्वास्थ्य के लिए आवश्यक है। All of the above.
क्वेश्चन नंबर तीस है, लीड ऑफ गेम सहायक होता है। Lead up games are helpful in. तो दोस्तों लीड अप गेम जो है वह providing entertainment providing entertainment and promoting art, यानी कि मनोरंजन उपलब्ध कराना तथा कला बढ़ाने में सहायक होता है। तो दोस्तों ये था आज के सेशन में तीस MCQ questions. I hope कि सभी क्वेश्चंस आपको अच्छे से समझ में आए होंगे। और दोस्तों जो भी आपको डाउट होगा कमेंट में ज़रूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर भी कीजिए जैसे कि और लोगों तक वीडियो पहुंच सके। और डेली बेसिस प्रैक्टिस जरूर करते रहिए क्योंकि practice makes a man perfect, practice से ही इंसान परफेक्ट यानी महान बनता है। तो दोस्तों चलते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।